ओपेन कैम्रा से हलो दोस्तों, आप लोग का स्वागत है, एच्टू और स्टूरी चानल में देखिए एक छोड़ा सा इंफॉर्मेशन देना था आप लोगों को और एक अर्जेंट इंफॉर्मेशन है देखिए ये है anti mitigation अट नोटीस है भीहरği, प्लिटेकनेग के लिए और ये फिर्स स्मेस्टर में के वरुप और गूप ब वाले लोग देखा न, तो गूप वजर्वाले आप लोगों का क्लासेस युटू पर अब continue क्लासेस कर दिया है जिसमें आप लोगको practice session पूरा चला दिया जाएगा जिससे कि जो भी आपका syllabus है पूरा एक बार theoretically पूरा आप लोगको दे दिया हुआ theory आप लोग playlist में सब लोग जाईएगा और theory आप लोगको playlist में पूरा लगभग लगभग मिल जाएगा और अच्छे से cover किया हुआ जो भी छूटा हुआ और theory आप लोगको धिरे-दिरे करके प्रभाइट करवा देंगे अब बचा theory तो मिल गए और बचा practice session तो practice session कासे करना है तो देखिये एक practice session के लिए आप लोगका planning किया हुआ है ये practice session आप लोगको एक August से start होगी और ये practice session आप लोगको H2O Study के YouTube चैनल प बन सकता है पूरे आप लोगको का cover करवा दिया जाएगा ठीक है और ये आप लोगका H2O Study के YouTube चैनल पे साम को 7 बज़े से प्रतेक दिन चलेगी याद रखियेगा साम को 7 बज़े से प्रतेक दिन चलेगी तो आप लोग ज़रूर लाइब आईएगा जिससे की आप लोगको practice हो सके maximum से maximum question practice हो सके और इसमें एक चीज और आप लोगको और किया गया है कि जितना भी आप लोगका internal exam में question पूछा गया था जो जो भी college में internal exam हो गयी है वहाँ पर जो भी question पूछा हुआ था वो question आप लोगों को करवा दिया जाएगा जिससे की एक मनुबल आप लोगों हाई हो सकता है कि हाँ थियोरी पढ़ लिया है अब question practice भी हो रहा है ताकि हम exam बहुत अच्छे से दे सकते हैं क्योंकि exam का notification आप लोगों को आ चुका है एक्जाम का notification आ चुका है एक expected date भी आ चुका है और exam offline लेने की बात की गई है तो यह सब सारी चीजे देखती हुए जो भी हम लोगों के पास छोटा सा समय बचा हुआ उस छोटे से समय को अच्छे से utilize करेंगे ठीक है तो कल सब लोग live आईएगा हम आपके wait करेंगो जो बा एक अगस्त से एक अगस्त से continue हम लोग classes करेंगे जिसमें आप लोगों चेप्टर वाइच सारे चीज कबर करवा दिया जाएगा फर्स्ट चेप्टर यानि की कल आप लोगों को trigonometry topic पढ़ कराना है trigonometry topic पढ़कर आएगा उससे हम लोग maximum से maximum question practice करेंगे इसके बाद फिर हम लोग classes में बात करते रहेंगे कि next day कौन सा topic से होगा next day कौन सा topic से होगा next day कौन सा chapter से होगा सारे चीज़े हम बताते रहेंगे live class में ठीक है बस आप लोग practice करते रहेंगे ठीक thank you bye